हर साल ठंड के आगमन के साथ ही दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण का स्तर तेजी से बढ़ता है और इस साल भी स्थिति चिंताजनक है। दिल्ली का औसत एक्यूआई तीन सौ छियासठ तक पहुंच गया है, जो खतरनाक श्रेणी में आता है। कई इलाकों में एक्यूआई चार सौ से भी ऊपर दर्ज हो रहा है, जैसे आनंद विहार में चार सौ छब्बीस, अशोक विहार में चार सौ सत्रह और बवाना में चार सौ ग्यारह। बढ़ती ठंड के साथ दिल्ली के आसमान पर स्मॉग की घनी परत भी साफ नजर आने लगी है, जो स्वास्थ्य के लिए गंभीर खतरा बन गई है। दिल्ली के विभिन्न इलाकों में एक्यूआई का स्तर क्या है, एक बार उस पर नजर डाल लेते हैं। अलीपुर में तीन सौ छियासी, आनंद विहार में चार सौ छब्बीस, अशोक विहार में चार सौ सत्रह, आयानगर में तीन सौ उनचास, बवाना में चार सौ ग्यारह, चांदनी चौक में तीन सौ एक, C R R I Mathura road में तीन सौ चालीस, doctor Karni Singh shooting range में तीन सौ सत्तर और द्वारका सेक्टर आठ में तीन सौ अस्सी दर्ज किया गया है। ये आंकड़े साफ तौर पर दिखाते हैं कि दिल्ली में प्रदूषण का स्तर बेहद खतरनाक स्थिति में पहुंच चुका है। पिछले सालों के आंकड़ों से अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले दिनों में स्थिति और भी बिगड़ सकती है। तो वायु प्रदूषण से बचाव के लिए कुछ महत्वपूर्ण उपाय हैं, एक बार वो समझ लीजिए। निजी वाहनों का इस्तेमाल कम करके सार्वजनिक परिवहन, कारपूलिंग या साइकिल का सहारा लें। इससे सड़कों पर वाहनों की संख्या कम होगी और प्रदूषण में कमी आएगी। बाहर निकलते समय हमेशा अच्छे क्वालिटी के फेस मास्क का इस्तेमाल करें, जो प्रदूषण के छोटे कणों से बचाव में सहायक हो सकता है। बाहर व्यायाम करने से बचें, खासकर जब प्रदूषण का स्तर बहुत ज्यादा हो। इसके बजाय घर के अंदर ही व्यायाम करने की कोशिश करें। घर के अंदर हवा की गुणवत्ता सुधारने के लिए एयर प्योरीफायर का इस्तेमाल करें, जो हानिकारक तत्वों को कम करने में सहायक होता है। विटामिन ए और ई से भरपूर खाद्य पदार्थ जैसे गाजर, पालक, संतरे और बादाम का सेवन करें। ये पोषक तत्व इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने में मदद करते हैं और शरीर को प्रदूषण के प्रभाव से बचाने में सहायक होते हैं। वायु प्रदूषण एक ऐसी समस्या है जिसका प्रभाव न केवल हमारे स्वास्थ्य पर बल्कि पर्यावरण पर भी पड़ता है। इसके लिए केवल व्यक्तिगत स्तर पर सावधानी बरतनी ही नहीं, बल्कि सामुदायिक स्तर पर भी जिम्मेदारी लेना जरूरी है। औद्योगिक गतिविधियों और निर्माण कार्यों में प्रदूषण नियंत्रण मानकों का पालन करना, पेड़ पौधों का संरक्षण करना और कचरे को सही ढंग से निपटाना आदि उपायों को अपनाने से स्थिति को सुधारा जा सकता है। दिल्ली और एनसीआर के नागरिकों को अपने स्वास्थ्य की सुरक्षा के साथ साथ प्रदूषण नियंत्रण में सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए, ताकि आने वाले समय में हम अपने शहर को एक स्वस्थ वातावरण दे सकें। NBT ऑनलाइन की रिपोर्ट।